लो दोस्तो । वल्कूर्ण मैं और सिवी कॉंसेंक दोस्तो आज की वीडियो में आपको जो गर के बधियुका आपको बिल्दिन् reef के अंदर जो भी दोस्त हमारे मैं आपके साथ डिस्क तो चले सटार्ट करते हैं टो सबसे फहले हमारा होता है , घर के अंदर baş दौसतो , DIA यह जो चीज है रहे उसके सबसे नीचे बौटम में होता है oczywiście दोस्तों फांडेशन का जो सपोर्ट करने के लिए किया जाता है तो PCC वर्क की थीकने दोस्तों 100 mm मिनिमम यहां पर होती है यह ब्लैक कलर की पट्टी आप देखी यह PCC मतलब उसके बाद दोस्तों हमारा फूटिंग राइट उसके बाद हमारी जो फूटिंग अगर गर ऑप बनाते हैं तो 10 cm मतलब 100 mm फूटिंग वह बी होती है उसके उपर कॉलम होता है जिसकी साइज दोस्तों आप मतलब बॉत्टम में यहां दो सकते हैं और एक कम भी हो जाती है तो को यहाँ पर गरावब नौ इंच भी गालों लें तो यह कोलम फोर द्सकृ स democracy में इसके आताए crave कि पिस्टी होता है और जो जगा बीच में बचती है उसका दोस्तों वो फटिफाइइवाइड में हम आर्थ फिलिंग करता है उसके बात दुस्तों 15 cm का जो क्या होता है 15 cm का क्या होता है वो हमारा flooring concrete किया जाता है जिसके उपर flooring आने वाला है तो 15 cm का flooring concrete होता है उसके उपर flooring trial होती है तो यहाँ पर देखिए दोस्तों कि यह 15 x 45 x 15 मतलब करीबन 0.6 meter मतलब जो plinth की height है करीबन दोस्तों 3 feet की करीब हमारी plinth की height यहाँ पर ली जाती है ठीक है उसके उपर flooring tiles हमारे आती है और दोस्तों उसके उपर देखिए उसके उपर जब window का जो window जो level पर रखी जाती है मतलब window का जो bottom surface होता है उसको हम दोस्तों C level कहता है तो यह यह जो height आप देख रहे है यहां से लेकर यहां तक ठीक है यहां से लेकर यहां तक की height होती है उसको हम क्या बोला जाता है C level वो करीबन दोस्तों 1 meter या फिर 3 feet की होती है तो यह C level है यह क्या से flooring top से लेकर जो window का जो bottom है यहां तक की height हमें क्या बोलते है C level बोला जाता है ठीक है उसके बाद दोस्तों हमारी window की height है window से लेकर window का बॉटम है उससे top तक वो जो window की height होती है वो करीबन जनरली दोस्तों 4 feet रखते है अगर आप 3 feet अगर seal लेंगे तो window की height जनरली दोस्तों 4 feet की होती है और जो window है दोस्तों उसके उपर हमारा क्या होता है छज्जा होता है RCC 6 होता है और RCC Lintel होता है तो Lintel की thickness दोस्तों 10 cm से 15 cm के बीच हो सकती है ठीक है और जो RCC 6 है दोस्तों वो 45 cm at least मतलब बाहर आना चाहिए 125 mm और 6 inch के करीद दोस्तों यह हमारा ACC slab जो होता है उसकी thickness होती है और उसके उपर parapet wall होती है उसकी thickness दोस्तों यह जोने पर 9 inch की होगी तो यह उपर वाली wall 4 inch अपर 6 inch की हो सकती है और यह दोस्तों parapet wall के height करीबन 3 feet की होती है दोस्तों इस तरह से दोस्तों bottom से लेके top तक के सारे component दोस्तों यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे तो यह होता है दोस्तों building के अंतर main component दोस्तों ऐसे होती है जहाँ जहाँ column दोस्तों होता है वहाँ, इस तरह से के सारे component यहाँ पे आपको नज़र आजाएंगे तो अगर दोस्तो यह वीडियो मेरा अच्छा अज़्म करते जरूए सबस्क्राइब एज़े मेरा youtube स्सेप्ट तो इसी तरह से दोस्तो में आपको इस तरह से वीडियो में आपको डेता रहूंगा